Hello everyone, Welcome back to my YouTube channel आज का ये वीडियो उन महिलाओं से related है जिन महिलाओं को pregnancy conceive करने में बहुत ज़्यादा problem होती है क्योंकि actually उन्हें ये पता ही नहीं चल पाता है कि उनका ovulation कब हुआ है और वो कब fertile period उनका चल रहा है कब उन्हें relation बनाना चाहिए जिस करण से वो महगे से महगा treatment लेते हैं लेकिन इसके बाद भी उनको conceive नहीं हो पाता है तो इस वीडियो में आपको यही जानकारी दी जाएगी ताकि आपको पता चल सके कि आखिर आपका ovulation कब होता है अंडा आपका कब फूटता है और जब ovulation होता है उसी दिन हर महिला conceive करने के लिए तयार होती है क्योंकि मन्थ में जो सभी days होते हैं उन days में महिलाओं की body conceive करने के लिए तयार नहीं होती है और एक मन्थ में कुछ दिन ही ऐसे होते हैं जब कोई महिला conceive कर सकती है जब उसकी ovaries से egg release होता है एग rapture होता है तो उसे ovulation day कहा जाता है महिलाओं की ovaries से एक मन्त में एक ही ovaries egg release होता है तो आपको इस बात का पता होना बहुत जरूरी होता है सबसे पहले friends आपको ये अपना जानकारी बहुत जरूरी होती है कि आप इस बात का पता कर सके कि आपका period cycle कितने days का होता है अगर आपका period cycle 28 days का है तो आपका ovulation 14 days पर होगा आपको इस बात का पता होना चाहिए कि जब महिला का period start होता है तो period की second day से उसकी ovaries में छोटे छोटे से follicles बनना start हो जाते है next month के लिए और उन में से एक एग ही ऐसा होता है जो की rapture होता है और period के 14 days पर वो एग रिलीज होता है और जाकर के फैलोपियन ट्यूब में इस पम का वेट करता है अगर उसी दोरान मेल का इस पम फीमेल के यूटरस से होता हुआ फैलोपियन ट्यूब तक चला जाता है और एग फर्टलाइज हो जाता है तो लगभग 7 दिनों तक वह फर्टलाइज एग आपके ट्यूब में ही रहता है फैलोपियन ट्यूब में इसके बाद 7 दिनों के बाद इंप्लांटेशन होता है लगभग पीरियट के 22 से 25 दिन के बीच में महिलाओं का एंप्लांटेशन starting हो जाता है जूकि एग्टेम में जाकर की वो भूध जाता है तो फ्रेंड्स आपको कनसीव करने के लिए अपना August यशन डे जानना बहुत जरूरी होता है व हर महिला कनसीव करने के लिए तैयार होती है अगर आपका ovulation आप ट्रेक नहीं कर पा रहे होते हैं तो आपकी बॉड़ी में कुछ symptoms भी होते है जिन symptoms को पता करके आप conceive करने के लिए try कर सकते हैं ovulation का सबसे पहला जो होता है फो यही होता है कि आपका जो body visual temperature होता है वो बर जाता है normal जब आप मॉर्णिंग में जागते हैं तो नॉर्मल दिनों में आपका टेंपडेटर नॉर्मल रहता है, लेगी जब आपका OVOL console day होता है तो आपका टेंपड़र बोडी टेंप्रेटर बढ़ जाता है, तो आप इस तरह से भी तैयार अपने आपको कर सकते है. दूसरा система जब आपका egg rapture होता है तो आपकी वेजाइना के थुरू एक चिपचिपा सा लिक्विड सा आपको निकलता है जो की stretchable होता है पूरे मन्थ आपका cervical mucus different different होता है एक सा mucus पूरे मन्थ नहीं आता है तो जब आपका ये mucus stretchable हो, whitey discharge हो तो आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी body conceive करने के लिए तयार हो चुकी है और उस दिनों में ही आप relation बनाए आपको ज़्यादातर ये advice किया जाता है कि आप period के 11th day से relation बनाना start करें period के 23 days तक उसका reason यह होता है कि जब आप conceive करने के लिए कर रहे होते हैं तो यह बीज के 10 दिन होते हैं period के starting के 10 days और last के 10 days आपको वह छोड़ करके जो बीज के 10 दिन होते हैं उस दौरान conception के chance बहुत जादा होते हैं क्योंकि उस दौरान जो आपका शविक्स का मूह होता है वह open होता है और स्पम को जाने में काफी जादा सहूलियत होती है इसके साथ ही उस दौरान जो सर्वाइकल म्यूकस होता है वह भी बहुत ही जादा चिपचिपा होता है तरल होता है जिससे इस पम उसी के द्वारा आपके यूट्रस तक पहुंच जाते हैं और आपके एग को फटलाइस कर हो तरह जाते हैं तो आपको जब भी आप कं सीव करने के लिए कि त्राइत करें तो ओविलेशन् ऐग्नेंट हो जाएगा तो आपको कंसीब करने में काफी जादा प्रॉब्लम होती है अगर आप सही टाइम पर कंसीब करने के लिए तो निश्यादी आपको कंसीब हो जाएगा तो ovulation का एक बहुत ही बड़ा रॉल होता है और ovulation पर ही egg release होता है और जब सही time होगा आप उस समय पर relation बनाएंगी तो आपको definitely conceive होगा इसके साथ ही friends आपको एक बात और ध्यान रखना है कि आपको partner के साथ बहुत ही healthy relation रखने है किसी भी प्रकार का कोई भी stress नहीं लेना है क्योंकि जब आप stress लेते हैं तो भी आपको conceive करने में बहुत ज़्यादा problem होती है आपको इस बात का stress बिलकुर नहीं लेना है कि आप conceive कर करना है सिर्फ आपको try करना है तो आई होप आपको यह वीडियो यह जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और share जरूर करें